नमस्कार दोस्तों, KK Exam Fight में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी सही होंगे। चलिए दोस्तों, आज मैं youth competition book से battery एंड cell से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आया हूं, जो कि आपकी किसी भी एग्ज़ाम के लिए महत्वपूर्ण साबित होंगे। चलिए दोस्तों, इन प्रश्नों को शुरू करते हैं। दोस्तों, हमने निन्यानवे प्रश्न पिछले वीडियो में कर लिया है, उसके बाद सौवें प्रश्न से शुरू करते हैं। चलिए दोस्तों, आज का हमारा प्रश्न है, यदि किसी तल तरल में दो सुवाहक प्लेटें डुबोई जाती हैं ताकि इनमें से विद्युत धारा प्रवाहित हो तो इसे डैश डैश कहा जाता है। राइट आंसर इलेक्ट्रोड कहा जाता है। यदि किसी तरल में दो सुवाहक प्लेटें डुबोई जाती हैं ताकि इनमें से विद्युत धारा प्रवाहित हो तो इसे इलेक्ट्रोड कहा जाता है। चालक में विद्युत धारा का प्रवाह इलेक्ट्रॉनों के विपरीत दिशा में होता है। दोस्तों, चालक में इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह विपरीत दिशा में होता है। अगला दोस्तों, लेड एसिड battery के अतिभारण और अतिनिर्वहन परिणाम स्वरूप डैश डैश होगा। राइट आंसर बकलिंग प्रभाव। लेड एसिड battery के अतिभारण और अतिनिर्वहन के परिणाम स्वरूप बकलिंग प्रभाव होगा। लेड एसिड battery एक संचायक बैटरी है जिसमें धनात्मक इलेक्ट्रोड PbO2 तथा ऋणात्मक इलेक्ट्रोड Pb यानी सीसा और अपघट्य के लिए अशुद्ध जल तथा सल्फ्यूरिक अम्ल प्रयुक्त होता है। अगला है दोस्तों, लेड एसिड सेल की तुलना में निकिल लोहे से बने सेल डैश डैश होता है। राइट आंसर की दक्षता कम। लेड एसिड सेल की तुलना में निकिल लोहे से बने सेल की दक्षता कम होती है क्योंकि लेड एसिड सेल की अपेक्षा निकिल लौह सेल की आंतरिक प्रतिरोध अधिक होने के कारण हानियाँ अधिक हो जाती हैं, इसलिए हानियाँ अधिक हो जाती हैं, इसलिए दक्षता प्रोपोर्शनल वन अपान हानियाँ होती हैं। लेड एसिड सेल का मतलब दो वोल्ट और निकिल आयरन सेल एक दशमलव दो वोल्ट होता है। अगला दोस्तों, निम्नलिखित में से किस प्रकार की बैटरी को इमरजेंसी लाइट्स में उपयोग किया जाता है? Right answer option number B, lead acid battery. दोस्तों इसे पुनः चार्ज भी कर सकते हैं, इसलिए इसे इमरजेंसी लाइट में लगाते हैं। अगला है दोस्तों, इमरजेंसी लाइट में ले, लेड एसिड बैटरी का उपयोग किया जाता है। लेड एसिड बैटरी में धन प्लेटों की संख्या ऋण प्लेटों की संख्या से कम होती है। इसमें तनु H two S O four यानी सल्फ्यूरिक अम्ल का इलेक्ट्रोलाइट प्रयोग किया जाता है। लेड एसिड बैटरी में धनात्मक इलेक्ट्रोड P B O two तथा ऋणात्मक इलेक्ट्रोड पी बी यानी सीसा का बना होता है। लेड एसिड बैटरी का उपयोग मोटर गाड़ियों, रेल गाड़ियों आदि में डीसी उत्पन्न करने में होता है। अगला है दोस्तों, लेड एसिड बैटरी में ऊर्जा किस रूप में संग्रहित की जाती है? राइट आंसर है रासायनिक ऊर्जा। लेड एसिड बैटरी में ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा के रूप में संचित होती है। अगला है दोस्तों, लेड एसिड बैटरी में ऊर्जा किस रूप में संग्रहित की जाती है? Right answer option number B, रासायनिक ऊर्जा। रिपीट हो गया दोस्तों। अगला है, यदि किसी दी गई बैटरी का अंकित वोल्टेज एक दशमलव दो वोल्ट है तो इसमें प्रयुक्त सेल किस प्रकार का है? Right answer nickel cadmium. Zinc silver oxide जो है दोस्तों एक दशमलव आठ छः वोल्ट का होता है। लिथ, लिथियम आयन सेल जो है दो दशमलव नौ पाँच वोल्ट का होता है। निकिल कैडमियम सेल एक दशमलव दो वोल्ट का होता है। लेड एसिड सेल जो है दो वोल्ट का होता है। अगला दोस्तों, लैपटॉप बैटरी को पैक बनाने के लिए किस प्रकार के सेल का उपयोग किया जाता है? Right answer option number B, lithium ion. Laptop battery laptop battery को पैक बनाने के लिए लिथियम आयन प्रकार के सेल का उपयोग किया जाता है, क्योंकि हल भार में हल्का तथा वोल्टेज रेटिंग लिथियम आयन की ज़्यादा होती है। अगला दोस्तों, बूस्ट चार्जिंग की प्रक्रिया है dash dash. Right answer option number B, लघु समय के लिए उच्च धारा। अगला दोस्तों, स्टोरेज बैटरी की ट्रिकल चार्जिंग से मदद मिलती है। Right answer option number D, battery की उपयोग अवधि को बढ़ाने में। ट्रिकल चार्जिंग में बैटरी की उपयोग की अवधि बढ़ जाती है। बिना प्रयोग के रखी हुई बैटरी के खुला हानियाँ तथा क्षरण सतत होता रहता है। इससे बैटरी सनई सनई विसर्जित मतलब धीरे धीरे विसर्जित हो जाती है, मतलब कमज़ोर हो जाती है। क्षति की पूर्ति हेतु बैटरी को समय समय पर आवेशित करते रहते हैं, जिसे ट्रिकल चार्जिंग कहते हैं, जिससे बैटरी की क्षमता एवं जीवन काल दोनों बढ़ जाता है। अगला दोस्तों, किसी एल्का एल्कलाइन सेल क्षारीय सेल को 12 घंटे तक 4 एम्पियर की नियत धारा पर अनावेशित किया जाता है तो इसे अपनी सामान्य आवेशित अवस्था में लाने के लिए 20 घंटे तक 3 एम्पियर की नियत धारा की आवश्यकता होती है। ए, ए, यानी एम्पियर आवर की क्षमता की गणना करें। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी साठ प्रतिशत। दोस्तों हल आपके सामने है, देख लेना। अगले प्रश्न पर चलते हैं। निकिल आयरन सेल की धनात्मक प्लेट डैश डैश से बनी होती है। Right answer option number D nickel hydroxide. अगले प्रश्न पर चलते हैं। बैटरी चार्जर डैश डैश होता है। Right answer option number D दिष्टकारी rectifier. Battery charger दिष्टकारी rectifier होता है जो एसी को डीसी में चार्ज करता है यानी आवेशित करता है। बैटरी को चार्ज करने के लिए डीसी की ज़रूरत होती है। अगला दोस्तों, छः वोल्ट छः एम्पियर आवर पर कार्य कर रहे किसी दस गुणे जीरो दशमलव दो पाँच वाट एलईडी वाले सेल मतलब वाले बैटरी या सेल लैंप की अनुमानित कार्यअवधि रन टाइम कितनी होगी? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी चौदह। दोस्तों हल आप देख लेना। अगले प्रश्न पर, निरंतर वोल्टेज प्रणाली में स्थिर करंट प्रणाली की तुलना में चार्ज का समय क्या होगा, क्या होता है? Right answer option number B यह लगभग आधा हो गया। निरंतर वोल्टेज प्रणाली में स्थिर धारा प्रणाली की तुलना में चार्ज का समय आधा हो जाता है क्योंकि शुरू में निरंतर वोल्टेज के कारण ज़्यादा मतलब धारा ज़्यादा होती है। अगला दोस्तों, इलेक्ट्रोलिसिस प्रक्रिया के पीछे सिद्धांत डैश डैश है। Right answer option number A Faraday के नियम।
फैराडे के विद्युत अपघटन संबंधित दो नियम दिए थे नहीं, मैंने नियम आपको कई बार बताया है, आप देख लेना। चलिए अगले प्रश्न पर। लेड एसिड बैटरी का नाम मात्र सेल वोल्टेज कितना होता है? राइट आंसर दो वोल्ट। लेड एसिड बैटरी का नाम मात्र सेल वोल्टेज दो वोल्ट होता है या सेकेंडरी सेल होता है। लेड एसिड दोस्तों दो दशमलव दो वोल्ट तक का होता है और निकिल आयरन एडिशन सेल जो है एक दशमलव तीन छः वोल्ट, निकिल कैडमियम एक दशमलव दो पाँच वोल्ट, सिल्वर जिंक एक दशमलव आठ छः वोल्ट, सिल्वर कैडमियम एक दशमलव एक volt, carbon zinc zinc chloride एक दशमलव पाँच वोल्ट, लिथियम जो है दो दशमलव नौ पाँच वोल्ट, मरकरी सेल जो है एक दशमलव तीन वोल्ट होता है। अगला दोस्तों, स्थिर धारा प्रणाली की तुलना में स्थिर वोल्टेज प्रणाली में चार्जिंग के लिए आवश्यक समय है। Right answer option number A, घटकर लगभग आधा रह जाता है। स्थिर विभव प्रणाली की उपयोग फास्ट चार्जिंग के लिए करते हैं। स्थिर धारा प्रणाली की तुलना में स्थिर वोल्टेज प्रणाली चार्जिंग के लिए आवश्यक समय घटकर लगभग आधी रह जाती है। अगला दोस्तों, निकिल आयरन सेल का धनात्मक प्लेट बना होता है। Right answer option number D, nickel hydroxide. अगला प्रश्न दोस्तों, नियत वोल्टेज चार्जर निम्नलिखित में से किसमें मदद करता है? राइट आंसर तीव्र आवेशन। नियत चार नियत वोल्टेज चार्जर की सहायता से फास्ट चार्जिंग होती है और चार्जिंग के समय घटकर लगभग आधा रह जाता है नियत धारा प्रणाली की तुलना में। अगला दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एक रिचार्जेबल ड्राई सेल नहीं है? Right answer alkali. Rechargeable dry cell जो है वे सेल होते हैं जिन्हें चार्ज हो जाने पर पुनः चार्ज का उपयोग में लाते हैं। Lithium iron, nickel cadmium, nickel metal hydroxide rechargeable dry cell, जबकि अल्कली रिचार्जेबल सेल नहीं है। अगला दोस्तों, चार्ज करते समय लेड एसिड इलेक्ट्रोलाइट का विशिष्ट गुरुत्व क्या हो क्या होता है? Right answer option number B, यह बढ़ जाता है। दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर दोस्तों आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके बेल आइकन जरूर दबा लें और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर दें। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।